आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। नहीं नहीं।
मऊ के इस चुनावी सफर में एक वीडियो काफ़ी तेज़ी के साथ वायरल हो रहा है, जिसमें एक जनसभा में वहाँ पर आए लोग कुर्सियाँ तोड़ रहे हैं। जी हाँ, यह पहले पूरा वीडियो ध्यान से देख लीजिए, उसके बाद मैं बताता हूँ क्या हुआ।
आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। नहीं नहीं।
यह पूरा वीडियो देख लिया आपने। यह वीडियो है घोसी से समाजवादी पार्टी के उम्मीदवार दारा सिंह चौहान के जनसभा का। जनसभा में वहाँ पर पहुँचे मुस्लिम जो सपोर्टर थे, दारा सिंह चौहान से इतना नाराज़ हुए, इतना नाराज़ हुए, इतना नाराज़ हुए कि क्या हुआ, वीडियो देखिए। ठीक, तो पूरा आपने देख लिया। यह वीडियो बताया जा रहा है कि दारा सिंह चौहान की जनसभा का है, लेकिन कोई यह प्रमाणित वीडियो नहीं है। आपको पूरा मैं बता दूं कि यह प्रमाणित वीडियो नहीं है, लेकिन यह वीडियो बताया जा रहा है कि घोसी के पूरा घाट में दारा सिंह चौहान की जनसभा थी, वहीं का यह वीडियो है जहां पर यह पूरा हंगामा हुआ। वीडियो की मैं पुष्टि नहीं करता हूं, लेकिन वीडियो के बाद जो चुनावी समीकरण बदल रहे हैं, जो चुनावी हलचलें चल रही हैं, इसमें यह माना जा रहा है कि जो घोसी के मुस्लिम मतदाता हैं वह समाजवादी पार्टी के उम्मीदवार दारा सिंह चौहान से खासा नाराज़ हैं। तो ये वीडियो की क्या सच्चाई है, वीडियो कितना प्रमाणित है, इस वीडियो के आने के बाद जो घोसी के जो चुनावी समर में क्या असर पड़ रहा है समाजवादी पार्टी, भाजपा और बसपा पे, इस पर पूरा बातचीत करने के लिए मेरे साथ हैं मऊ जनपद के सीनियर पत्रकार हैं राहुल सिंह जी। जानेंगे ये वीडियो क्या है, कितनी प्रामाणिकता है और कहाँ का वीडियो है।
देखिए, अगर वीडियो को राजनीतिक चश्मे से देखा जाए तो खेला हो गया, ठीक है, अगर उस उस तरह की बात की जाए।
हम्म।
लेकिन फिर भी ये मुझे जो जानकारी मिल रही है कि ये थाना कोपागंज के अंतर्गत कुर्सी जाफरपुर का कोई क्षेत्र है, जहाँ पर कि कल जो है दोपहर के समय जो पूर्व मंत्री हैं दारा सिंह चौहान जी, उनका वो लगा हुआ था, कोई एक रैली लगी हुई थी, छोटी वाली नुक्कड़ जिसको बोलते हैं, नुक्कड़ रैली लगी हुई थी, जिसमें लगभग दो से तीन हज़ार लोगों के बैठने की व्यवस्था थी, बाकी अन्य लोग खड़े थे, जो वीडियो से देखने को पता चला और जो हमारे यहाँ सूत्र लोग जो बता रहे हैं इन इन बातों को, तो उसमें जो घटना घटी है, घटना ये घटी है कि शायद एक यहाँ पे अपने सपा के प्रत्याशी हैं जिनका मधुबन से टिकट उनको मिला था, सुधाकर सिंह जी, उनका टिकट कट गया और उनके टिकट कटने का बहुत ज़्यादा नुकसान, क्योंकि उनको टिकट भी शायद इसीलिए दिया गया था ताकि दारा सिंह चौहान को बड़े आराम से ले आके और उनको यहाँ पे बैठाया जा सके घोसी में और उनके विरोध का वो स्वर ख़त्म हो जाए, जनता में किसी तरह का विरोध जो है वो भी ख़त्म हो जाए।
हम्म।
तो मधुबन का जो जब उनका टिकट जब काट दिया गया तब वो पूरी तरह से आके और अपने इस फील्ड में आ, कहा जाए कि पर्दे के पीछे का खेल चल रहा है, क्योंकि समाजवादी पार्टी के नेताओं ने अब ये मन बना लिया है कि वो पिट्ठू नहीं बनना चाहते हैं किसी बाहरी का, और वो चाहते हैं कि जो, जो भी कोई नेता बने स्थानीय बने, क्योंकि एक एक लंबा वक्त बीत चुका है समाजवादी पार्टी के नेताओं का, क्योंकि वो केवल दूसरों का झंडा और डंडा और स्टेज ही केवल उनको परफॉर्मेंस में ही उनको अपने उनको प्रस्तुत करने में ही रह जा रहे हैं और अपना परफॉर्मेंस देने में रह जा रहे हैं, लेकिन नेता कोई ज़मीनी नहीं तैयार हो रहा। शायद वही हाँ अंदर की बात है, और और वही शायद वो माने मऊ सदर में भी वही असर आपको देखने को मिलेगा और कुछ बड़ा हो सकता है।
अंदर की बात है जो बौखलाहट। देख कुछ बड़ा हो सकता है, लेकिन हम आते हैं इस वीडियो पर। आपने बात किया सुधाकर सिंह का। सुधाकर सिंह का जैसे टिकट मधुबन से भी कट गया, घोसी से नहीं मिला, तो लखनऊ से आते हैं तो एक जनसभा को संबोधित करते हैं और जनसभा में सुधाकर सिंह ये ऐलान करते हैं कि यहाँ पर दल बदलुओं की जमानत जब्त कर दी जाएगी। तो वो जमानत जब्त करने वाली जो बात थी, उसके पीछे जो रणनीति चल रही थी, मुझे लग रहा है उसी का असर दिख रहा है कि दारा सिंह चौहान का इस तरीके से विरोध की उनके जनसभा में कुर्सियां तोड़ देना, ये करना, तो ये मुझे लग रहा है सुधाकर सिंह का जो सब आवरण है पर्दे के पीछे से उसका असर है, या वास्तव में जनता नाराज है बाहरियों से?
देखिए, सुधाकर सिंह एक जन नेता के रूप में जो हम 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 जानते हैं वो एक जन नेता है, क्योंकि मैं जिस दिन दारा सिंह मधुबन छोड़ के और यहाँ आए थे तो हम लोग एक रेंडमली एक हम लोग वो बाइट लेने गए थे, उसमें पब्लिक बोलते थे कि हम समाजवादी नहीं हैं, हम सुधाकरवादी हैं।
हम्म।
वो इस तरह के जो सेंटेंस इस्तेमाल करता, वो भी कहाँ, मतलब घोसी के रहने वाले सुधाकर सिंह का मधुबन में बगल में जो मतलब उनका विधानसभा है, तो ये ये मुझे बाद में पता चला कि ये नत्थूपुर से पहले के विधायक भी रह चुके हैं।
यस, विधानसभा
बाद में, हाँ, पहली बार विधायक वो वहीं से बने थे, तो उस समय वो नत्थूपुर विधानसभा हुआ करती थी, जो वर्तमान में परिसीमन में मोहम मधुबन हो गया है।
पहली बार विधायक वहीं से बने थे। मधुबन
तो इस तरह से जो इनकी स्थिति है वो कहीं का, और प्लस इनका ये है कि वो आम जनता के लिए, एक कॉमन मैन के लिए वो तुरंत फ़ोन कर देते हैं। किसी तरह की समस्या आती है तो थाना पुलिस और प्रशासन एक आम आदमी के लिए भी एक मतलब वो परिचय नहीं पूछने जाते हैं।
खड़े
कोई अगर फ़ोन कर दिया उनको, मुझे जो पता चला है उनके लोकप्रियता के बारे में, तो वो तुरंत फ़ोन करते हैं और तुरंत कहते हैं कि स्थानीय या जो अधिकारी है उसको तुरंत फ़ोन करके वो कहते हैं कि नहीं, इनका काम होना चाहिए, ये हमारे क्षेत्र के हैं। वो ये बोलते हैं कि हमारे क्षेत्र के हैं, बाकी मैं कुछ नहीं जानता, चाहे वो किसी भी पार्टी का व्यक्ति हो, उनको अपना फ़ोन करके अपना काम करवा सकता है। इतनी उनकी लोकप्रियता है। तो सीधे रूप से मैं उनका उनको आरोपी नहीं बना रहा हूँ, ना आरोपित कर रहा हूँ, लेकिन हाँ, ये जनता को इस बात का कष्ट है और जनता दोनों जगह खेला करने के मूड में है। मधुबन में भी कुछ ऐसी ही जानकारी मिल रही है कि जब आपको टिकट देना था तो लड़ाना था तो लड़ा लिए होते, अगर अगर इनको फाइनल करना नहीं तो आप एक ही व्यक्ति को फाइनल करते। इससे दोनों सीटों का बैलेंस गड़बड़ाया है समाजवादी पार्टी का।
अच्छा तो ये जो कुर्सी तोड़ हुआ हुआ है वो दिख रहे जगह जो दर्शक देख रहे हैं मुस्लिम आबादी है तो इसका असर किसको पड़ेगा? भाजपा को फायदा होने जा रहा है या बसपा को? क्या असर दिखेगा इसका?
देखिए, मैं आपको बता दूँ कि देर से ही भले बसपा ने अपना प्रत्याशी दिया है, लेकिन बसपा के प्रत्याशी जो है बहुत सॉलिड तरीके से आए।
बड़े सूझ
भले उन्होंने दो अपने प्रत्याशियों को विड्रॉ कर लिया उसके पहले, लेकिन हाँ, क्योंकि उसको सिंबल को सब जानते हैं, उसके जो फिक्स सिंबल है और फिक्स सिंबल पे वोट पड़ना है, तो प्रत्याशी का नहीं वहाँ ज़्यादा मामला बन के आ रहा है, वो, वो बसपा को वोट देना है। बाकी जो पढ़े लिखे समाज वाले जो आ, सुधाकर सिंह या सो कॉल्ड और भी कई नेता हैं जो उनका नाम हम नहीं लेना चाहते हैं, समाजवादी पार्टी के बड़े नेता हैं, उन्होंने भी पीछे से, पर्दे के पीछे से खेला कर दिया है, वो खेला चल रहा है।
हम्म। पर्दे के पीछे से पूरा गेम। जी हाँ। हाँ आपने सही कहा कि जो टिकट बंटवारे के बाद नाराज़गी थी उसी ने मऊ का चुनावी समीकरण बदल दिया और समीकरण बदला गया। कल मतदान होगा, लेकिन जो पर्दे के पीछे से गेम खेल रहे हैं वो अपनी ही पार्टी के नेता, वो केवल सपा में नहीं, वो बसपा में भी हैं, वो भाजपा में हैं। मतलब जो खुद ही स्वयं के पार्टी के नेता हैं वही अपनी पार्टी के उम्मीदवार को हराने के लिए जी तोड़ पर्दे के पीछे से मेहनत कर रहे हैं। और शायद उसी का असर यह वीडियो हो कि जो समाजवादी पार्टी के नेता दारा सिंह चौहान के रैली का वीडियो बताया जा रहा है और पूरे वीडियो में दिख रहा है कि जो मुस्लिम आबादी के लोग हैं वो विरोध कर रहे हैं। वो वोटर जो कहीं ना कहीं अखिलेश यादव को मुख्यमंत्री बनाना चाहते हैं, वो अगर इस तरह से सपा के उम्मीदवार की जनसभा में आंदोलन किए हैं तो इसका चुनावी परिणाम सपा उम्मीदवार के लिए काफ़ी घातक सिद्ध होगा।
नमस्ते नमस्ते, ठीक है मैम,
अंत में बताता हूँ, इस वीडियो की प्रामाणिकता मैं नहीं करता हूँ। यह वीडियो वायरल है और ये कैसा है, जहाँ तक हम लोग ने पता किया यह वहीं का बताया जा रहा है, लेकिन निन्यानवे परसेंट हम पुष्ट करते हैं, एक परसेंट वीडियो में संशय है।
ठीक है ठीक है ठीक है, दे देंगे।
तो जैसा कवरेज लगा, कैसा वीडियो लगा, इसका क्या चुनावी असर पड़ेगा, आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइए और सारे वीडियो देखिए, शेयर करिए और अच्छा लगे तो प्रेम और स्नेह बताते रहिए।
हाँ जी नमस्ते मैम।